अपने नेबर की मैरीड लड़की के साथ अफेर करने के पाथ एक आदमी को सुसाइट करने के लिएक बिल्डिंग पर आना पड़ा आखिर उसे ऐसा क्यों करना पड़ रहा था यह हम आज के हमारे मुवी तलेज 2011 की एक मिस्ट्री हॉलिवड मुवी में देखेंगे तो अंदक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी देरी के एकस्पेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ड होती है और हम एक पुलिस ओफिसर को देखते हैं इसका नाम है हॉलिस वो हॉस्पिटल में स्पर्म डोनेट करने के लिए आया हुआ था क्योंकि उसका एक कपल फ्रेंड था जो उसका बेबी चाहते थे डॉक्टर से उसे पता चलता है कि उसे कभी भी बच्चे हो नहीं सकते है इस बात से हॉलिस को बहुत बड़ा शौक लगा क्योंकि उसके घर पर उसके दो बच्चे है इसके मंतलबे उसकी वाइफ ने उस पर चीट किया था इसके परलल में हम हमारे और एक मेन गारेक्टर को देखते हैं इसका नाम है गैविन गैविन एक बड़ी सी बिल्लिंग के रूफटॉप पर आ गया और वहाँ से अप सुसाइट करने वाला था जरा टाइम घुजर जाता है पर वो जम नहीं कर पाता किसी ने पुलिस को कॉल कर दिया और गैविन से बात करने का काम यह हॉलिस को ही दिया जाता है Hollis Gavin के पास आया और अपने आपको इंट्रोडूस करता है उसने Gavin से पुछा क्या तुम्हारी शादी हो गई है Gavin कहता है कि नहीं हुई तो Hollis कहता है तो फिर तुम क्यों सुसाइड कर रहे हो वो एक चोटा सा जोक करने की कोशिश कर रहा था पर Gavin इसके मूड में नहीं है Hollis ने कहा मुझे रखता है कि तुम बहुती स्मार्ट हो तो क्यों न हम डारेकली पॉइंट पर आ जाए तुम मुझे बताओ कि तुम्हारी प्रॉलम कह है और हम इसे सौल करने की कोशिश करेंगे Gavin कहता है कि मुझे डारेकली पॉइंट पर नहीं आना क्या तुम्हारी शादी हो चुकी है Hollis ने कहा कि हाँ Gavin ने पूछा कि क्या तुम्हारी अब तक रिलेशनशिप अच्छी है Hollis उसे जूट कहता है कि उनकी रिलेशनशिप बहुत ही बेस्ट है Gavin ने Hollis से कहा मेरे जाने के बाद तुम्हें एक काम करना पड़ेगा Hollis इसके लिए मना करता है कहता है जो भी काम है तुम नीचे आकर कर सकतो Hollis समझ गया कि कुछ ना कुछ तो गड़बड है उससे बुचता है क्या तुम ये सब अपनी मर्जी से कर रहे हो अगर 12 बज़े तक मैंने सुसाइड नहीं की तो किसी और की डेथ हो जाएगी अब क्लॉक में 11 बज़े थे Gavin ने अपनी स्टोरी बताना स्टार्ट किया हम देखते हैं कि जिस बिल्डिंग में Gavin रहता है वहाँ पर अभी अभी एक कपल रहने के लिए मूँ हुआ है इसमें वाइफ ही जिसका नाम था शाना ये बहुत ही ब्यूटिफुल थी एक दिन Gavin जब घर से निकला तो शाना और वो ये दोनों एक ही बज लेते हैं एक दूसरे को देखका स्माइल करते हैं गैविन होटेल में अज़े मैनेजर काम करता था उसकी स्टाफ की फ्रेंड उसके पास आई उसके साथ वो फ्लर्ट कर रही थी गैविन उसमें थोड़ा सा भी इंटरेस्ट नहीं दिखाता वो अपने स्कूल के ऐसे के बार में बात कर रही थी जिसमें उसे लाइफ के एक नॉन लिविंग थी जो उसके लिए बहुत इंपॉर्णन्ट है इसके बार में लिखना था उस लड़की के जाते वक्त हम शाना को इंटर होता देखते हैं ये दोनों एक की स्कूल में थे शाना को भी काम की जरूरत थी तो गैविन के पास इंटर्वी देने के लिए वो आई हुई थी अपने बारे में बताते हो शाना ने कहा कि मुझे म्यूजिक बहुत पसें है पर इसे मैं अब तक पैसे नहीं कमा दी तो तब तक वो एक जॉब करना चाहती थी गैविन औरेड़ी शाना को लाइक करता था तो उसने उसे हायर कर लिया गर पर आने के बाद गैविन का रूम में जिसका नाम में क्रिस यह उसे बात कर रहा था कहता है कि हमारी यहाँ पर एक नेबर रहने के लिए आई हुई है जिसका नाम में शाना उसे मेरी एक दुबार बात हुए वो बहुत ही अच्छी है गैविन कहता है कि होटल में जॉब करने के लिए वो आई हुई थी फ्रेंड कहता है कि यह सब कोइंसिडन्स नहीं हो सकता ज़रूर तुम दोनों में कुछ ना कुछ तो होने वाला होगा इस बात को गैविन इंग्नोर कर देता है क्योंकि वो इस तरीकी कोई भी चीज़ को नहीं मानता आज उनसे मिलने के लिए शाना और उसका हस्बन जो दोनों है उन्हें डिनर के लिए इन्वाइट करते है निक्सिन में गैविन ने शाना को सारे लोगों से इंट्रोड्यूस करवा दिया ये लोग डिनर पर फिर से मिलते है गैविन ने पूछा कि तुम अपने ऐसे में क्या लिखने वाली हो शाना कहती कि मैं एक टेडी बेर के बारे में लिखने वाली हू गैविन इस पर हसा पर यह बाद शाना को अच्छी नहीं लगती शाना के हजबन जोग को लग रहा था कि गैविन और क्रीस यह दोनों के हैं पर एक्चुल में सिर्फ क्रीस ही के था वो डिनर के उत प्रे करता है और गौड से कहता है कि इन आदमी उन्हें जो भी किया है इन्हें माफ कर देना उसने उन्हें पापी भी कहा था इस बात से गैविन को बहुत जादो गुस्सा आ जाता है और वैसे वहाँ से चला गया थोड़ी देर में क्रीस भी निकल जाता है पर उसके हजबन के लिए शाना ने उसे सौरी कहा गैविन फ्रेंड से कहता है कि बाइबल में लिखा हुआ है कि जो भी लोग यह है उन्हें मार देना चाहिए इस तरह की जो की भी सोच होगी इसी वज़े से वो बहुत ज़ादा गुसा था क्रीस ने कहा कि शाना अच्ची है उसने मुझे सौरी कहा था गैविन शाना के ऐसे में इंटरस्टेट था तो शाना उसे पढ़ने के लिए उसका ऐसे दे देती है वो जब छोटी थी तो उसके फादर उसे छोड़ कर चले गए थे पर जाने से पहले उसे टेडी बियर देकर गए थे उन्होंने उसे आई लव यू कहा था पर यह बोलते हो उनके आखों में आसू थे यह टेडी बियर निशानी थी कि उसके फादर उसे बहुत ही प्यार करते थे इसी वज़े से उसके लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है यह पढ़ने के बाद गैविन को अपनी बेटी की याद आ जाती है होटेल में दोनों जब फिर से मिले तो शाना नों से फिर से सौरी कहा गैविन उसे बुशता कि क्या तुम मेरे साथ लंच कर सकती हो शाना कहती कि यहाँ पर जो मेड काम करती है वो चर्च में भी आती है अगर मेरे हजबन को पता चला तो मैं ट्रवल में आ जाऊंगी गैविन कहता कि हम कही और लंच के लिए चलेंगे वरी मत करो लंच वा शाना अपने फादर के बारे में बताती है कहती है क्यों हमें बहुत मारा करते थे शायद वो डर गए थे क्यों हमें बहुत जादा हर्ट करतेंगे इसी वज़े से घर छोड़ कर चले के गैविन मूटी करने के लिए उसे एक बियर आफर करता है वो पहले मना करती है पर बाद में ले लेती है इसके बाद हम फिर से प्रेजेंट देखते है जिसमें गैविन हॉलिस के साथ बात कर रहा है गैविन कहता है कि जब जो ने मेरी इंसल्ट की थी तब ही मैंने डिसाइड कर लिया था कि शाना के साथ मैं अफेर करूँगा ये बात करते हैं हॉलिस को अपने वाइफ का फोन आया वो इससे पहले घर गया था और अपनी वाइफ को उसने कन्फरेंट किया वो बहुत ही ज़ादा गुसा होकर घर से निकल चुका था वो अपने बच्चों की फोटोस देखता है उसे बहुत बुरा लगता है कंट्रोल करकर उसने गैविसे गा कि अपनी स्टोरी को तुम कंटिन्यू करो एक दिन गैविन से फेसे जो मिला था उसे पात करनी थी उसे गहता है मैं तुम्हे सारी चीज़े समझाना चाहता हूм फेज, रिलिजन इन सब चीजों के बारे में उसे उसे पात करनी थी कैविन इन सब पर बिलीव नहीं करता पर से अर्गुमेंट के लिए मान जाता है गैविन और शाना बस में मिले शाना उससे बुछती है किया तुमने कभी शादी की थी गैविन कहता है कि हाँ मैंने की थी पर मैरेज में मेरे प्रॉलम्स कुछ अलग थे मुझे लगता है तुम्हारे मैरेज में कुछ अलगी प्रॉलम्स है किसी ने अगर तुमारे साथ रहम खाकर शादी की इसका मतलब यह नहीं होता कि तुमसे वो प्यार करता है शाना को यह बात अच्छे नहीं लगती तो गैविन ने सौरी का उसने बुचा कि तुमारा डिवास कब हुआ था गैविन कहता है कि दो साल होगे शाना ने कहा तुम अपने आपको रिकावर करने में बहुत टाइम ले रहे हो गैविन मजाग में कहता है कि अगर तुम मेरे साथ इंटिमेट होने लगके तो मैं जल्दी जल्दी रिकावर हो जाओंगा गैविन ने हली से कहा कि मेरी यह ट्रीक थी उसके माइन में मुझे एक आईड़ा डालनी थी अगर इसके बास शाना का अपने हजबन के साथ जगड़ा होता वो डारिकली मेरे पास आ जाती मेरे बारे में ही सोचती सच मुझ में ऐसा ही हुआ था शाना उसके बारे में सोचने लग गई थी अगली दिन बस में जब फिर से मिलें तो गैविन उसे कल के लिए सौरी कहता है उसने कहा कि मैं फिर से तुमसे कभी भी फलर्ट नहीं करूंगा यह भी उसके एक ट्रीक थी उसे अटेंशन देकर फिर से उसे दूर जाना रात में गैविन और जो यह दोनों मिले यह रिलीजन के बारे में बात कर रहे थे गैविन कहता है कि रिलीजन के नाम पर लोग कुछ भी कर सकते है जैसे कि 9-11 उन्होंने खुझ से सुसाइट बॉम्बिंग कि यह बहुत ही गलत चीज है जो कहता है कि वो अलग चीज है हमें गाड पर हमारी फेथ के लिए बिलीव करना चाहिए अगर हॉस्पिटल में छोटे से लटके की डेथ हो रही हो उसे लगता है कि वो हेवन में जाएगा तो हम उसकी फेथ को क्वेश्चन नहीं कर सकते है गैविन कहता है कि यह भी बात सच है पर फिर भी गौड एक्जिस्ट करता है कि मानने के लिए रेडी नहीं था गैविन की लॉजिकल बातों के वज़े से ज़्यादी ज़्यादा गुस्ता हो जाता है शाना यह देखकर गैविन से कहती है प्लीज यहाँ से चले जाओ अगली दिन शाना गैविन से बात करती है उसने कहा कि जब मैं टीनेजर थी तो मुझे रक्स की आदत पढ़ गई थी उसके लिए मैं कुछ भी कर सकती थी एक दिन वो पैसो के लिए एक आदमे के पास गई जिसने उसे बहुत मारा था इन सब की वज़े से उसके लाइफ बरबात हो रही थी वो जब हस्पिडल में थी तब जो उसे मिली थी जो ने उसे जिन्दगी जिनेगी का एक सही तरीका दिखाया वो इसके लिए बहुत ही ग्रेटफूल है वो गैविन से कहती है कि प्लीज उसे जरा दूर रहना कल राज जो भी हुआ इसके बाद और भी ज़दा स्ट्रिक चर्ज में हो जाने वाला है शाना जहाती थी कि गैविन भी उसे दूर रहे गैविन कहता है कि तुम बहुत ही ब्यूटिफूल हो शाना कहती कि तुम भी एंड्सम हो और इसके बाद वो यहां से चली कि गैविन सचूश में उससे दूर रहने रख्या एक दिन होटेल की स्टाफ के फादर की डेथ होके वो बहुत रो रही थी गैविन उसे सहारा देता है और उसे लग रहा था कि उसके फादर हिवन में जा रहे है तो गैविन भी इस बात से एगरी करता है शाना यह सब देख रही थी राद में गैविन रूफटॉप पर हैंग आउट कर रहा था तो उसके पास हो आ जाती है गैविन सिगरेट पी रहा था तो शाना कहती कि जब मैं हाई होती थी तो मुझे वो पसंद आता था पर जब जो मेरी लाइफ में आया उसने मुझे फेद दीखाई गौड पर बिलीव करने के बाद उसे ड्रुग्स करना अच्छा नहीं लगता था गैविन कहता है कि गौड क्यालाओ ऐसे बहुत सारी चीज़े जिससे तुम इंस्पायर हो सकती हो पास के लॉन पर आकर ओ लेट जाता है उसने शाना को भी बुला कहा कि देखो इस स्काई कितना ब्यूटीफूल है इसकी लाइट हमारे पास पहुँझ रही है इसके बीच एक साइन्टिफिक रीजन है इस तरीके की नैचरल ब्यूटी भी हमें इंस्पायर कर सकती है शाना से अब शागती थी कि उससे भी कोई प्यार करें तो गैविन उसे किस कर लेता है इसके बाद वो घर पर आये और जो ने प्रेयर कि वो शाना से कहता है कि मुझे नहीं लगा था कि मैं इतना किसी से प्यार कर पाऊंगा अगली दिन डारेक्टली शाना गैविन से कहती है कि हमें होटेल की रूम में मिलना चाहिए उसने इसके बारे में बहुत सोचा था और उसके साथ आजराद वो इंटिमेट होना चाहती थी रात में इन्होंने मिलने का डिसाइड किया गैविन उसके मोबाइल पर होटेल का नाम का टेक्स्ट कर देता है ये टेक्स जो ने पढ़ लिया शाना जो से कहती कि मेरी एक्स्टा शेफ्ट है और यहां से चली जाती है जो ने भी उसका पीछा किया शाना गैविन से मिली उसके साथ इंटिमेट होकी जो को ये सब देखकर बहुत भुरा लगता है अगली दिन शाना गैविन से गहती है मुझे लगता है कि जो को सब कुछ पता चल चुका है उसने मुझे से कल और आज कुछ भी बात नहीं कि और कल में जब घर पर आए तो कहा कि मैं सोच रहा हूँ कि तुम कहा से आई हो Gavin ने कहा कि तुम इसे छोड़ क्यों नहीं देती शाना कहती कि मैं डरती हूँ अगर मैं उसे छोड़ कर चलीगी तो खुद को हड़ कर देगा पर वो फिर भी Gavin के बारे में हमेशा सोचती रहती है उसने भी कहा कि मैं भी हमेशा तुम्हारे बारे में सोचता हूँ फिर से प्रेजेंट में हॉलिस कॉपनी वाइफ का कॉाल आया वाइफ समझाती है कि जो भी हुआ था ये सिर्फ एक अरेंजमेंट थी हम बहुत ही ट्राइ कर रहे थे पर कुछ भी हो नहीं रहा था इसलिए मैंने तुम्हें खुश करने के लिए ये सब क्या हुआ था फिर से स्टोरी आगे बढ़ती है शाना और Gavin एक दूसरे से कंटिनियूस ले मिलने लग गए थे एक दिन जो ने उन्हें सुना और उसे बहुत ही बुरा लगा शाना गैविन से बुचती है कि तुम्हारी बेटी का है गैविन कहता है कि दो साल पहले कार अक्सिडन्ट में उसकी टेथ हो गई थी इस एक्सिडन्ट के लिए उसकी वाइफ उसे ब्लेम करती थी उसी वज़े से उसे छोड़ कर वो चली गई थी शाना ने कहा कि अगर हम एक साथ रहे तो बहुत खुश रहेंगे गैविन भी यही चाहता था प्रेजिडन्ट में गैविन हॉलिस से कहता है स्टार्टिंग में सिर्फ यह मजाग मजाग में कर रहा था पर बाद में मुझे एक्च्वल में शाना से प्यार हो गया गैविन ने हॉलिस से पूचा कि तुम अपने वाइफ से प्यार क्यों करते हो हॉलिस उसे आज जो भी हुआ था इसके बारे में सब कुछ सच सच बता देता है हॉलिस ने कहा कि अल्रेडी मेरा डे बहुत ही हार्ट है जल्दी से नीचे आ जाओ और यह सब खतम हो जाएगा गैविन फिर भी मानता नहीं एक दिन जो ने शाना से बात की उसे कहता है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ हम किसी दिन होटेल में चल सकते हैं मैं तुम्हें प्रॉपरली सैटिस्फाय करना चाहता हूँ आज शाना जोग को छोड़कर जाने वाली थी पर अवना माइन वो चेंज कर रेती है उसने गैविन से कहा कि मुझे और भी ज़रा टाइम चाहिए एक दिन फिर शाना और जो फिर होटेल रूम में मिले इसके बाद क्या हुआ है हमें आगे पता चलेगा गैविन जब घर पर आया तो जो उसे घर में बुला लेता है यदा है कि मुझे तुमसे बहुत इंपोर्टन बात करनी है जो कहता है मैं भी पहले गौड पर बेलिव नहीं करता था मेरी वाइफ थी मेरे एक बहुत अच्छी सी फैमिली थी मुझे गैमलिंग के एक बहुत बुरी आदत पढ़के और उसी वज़े से मैंने सब कुछ खो दिया उसके बाद फिर में चर्च में जाने लग गया गौड की वज़े से मुझे सब कुछ मिल गया फाइनली शाना भी मेरे लाइफ में आगी उसे बहुत ही पैर करता है जो ने कहा कि मुझे शाना और तुम्हारे बारे में पता है उसे बाइबल का एक पैसेज रेड करने के लिखेता है इस पैसेज में लिखा था कि अगर married person ने किसी के साथ affair किया तो उसे और जिसके साथ उसने affair किया है इन दोनों को मार देना चाहिए जो के हाथ में गन थी तो Gavin डर जाता है वो बहुत ही डिस्टब हो चुका था उसे समझ में आनी रहा था कि उसे अब क्या करना चाहिए जो कुछ भी कर नहीं पा रहा था तो Gavin को उसने छोड़ दिया Gavin से बात करते हैं Hollis ने नोटिस किया कि उसे दूर से कोई देख रहा है Hollis को शग आता है जो की वज़े से Gavin सुसाइड कर रहा है अबने सूपिरियर से उसने बात की और आगे की बिल्डिंग की तलाशी लेने के लिए उसने उसे का फिर से स्टोरी में हम देखते हैं जो जब शाना से मिलने के लिए फिर सो है तो उसके हाथ पर उसने बान दिया वो Gavin को कॉल लगा कर कहता है कि मैंने डिसाइड कर लिया है कि मुझे अब क्या करना है तुम दोनों को मरने की ज़रूद नहीं है तुम दोनों में से एक भी मर जाए वो भी इनफ है तुमारे पास बारा बज़े तक का टाइम है होटेल के आगे की बिल्डिंग पर जाओ और वहाँ से सुसाइड कर लो वरना मैं शाना को मार डालूँगा Gavin के पास कोई भी ऑप्शन नहीं था इसी वज़े से यहाँ पर वो आया हुआ था Roger Gavin से कहता है तुमें मुझे पहले बताना चाहिए था मैं जल्दी से तुमें बचा लेता Gavin कहता है कि जो शाना को हट कर सकता था वो नहीं चाता कि उसे खुच भी हो Wallace कहता है कि तुम जो को जानते भी नहीं तुमें पता नहीं कि ऐसा कुछ करने का वो capable है प्यार करता था इसके बाद डारेक्ली उसने जम कर दी शाना को ढूंटे होई पुलीस पहुज गए थे और जो को अरेस्ट कर लेते हैं हॉलिस शाना से मिलकर गेता है गैविन ने मुझे बताया था कि तुमसे बहुत प्यार करता है आज रात उसे सजिस्ट करता है कि किसी हुआ है वो अब भी तुमसे प्यार करती है तुम्हारे पास चॉइस है हॉलिस को भी बात सही लगी और अपने फैमिली के पास वह वापस आ क्या वो सारी बातों को भूल जाता है और पहले उसकी जैसी फैमिली थी उसी दरीके से फिर से कंटीनू करता है इसी के साथ यह के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे है